Devoleena gym trainer Shahnawaz को पिछले दो सालों से डेट कर रही थी। लंबे रिलेशनशिप के बाद Devoleena और शाहनवाज ने गुपचुप तरीके से शादी रचाकर हर किसी को सरप्राइज कर दिया। लेकिन शाहनवाज के मुसलमान होने पर कई लोग एक्ट्रेस को ट्रोल कर रहे हैं। एक्ट्रेस ने हेटर्स को जवाब दिया है। टीवी की गोपी बहू Devoleena ने सीक्रेट वेडिंग करके हर किसी को हैरान कर दिया। चौदह दिसंबर को Devoleena ने जिम ट्रेनर शाहनवाज से शादी रचाकर अपनी नई जिंदगी का आगाज किया है। शादी की तस्वीरें शेयर कर Devoleena ने फैंस को अपनी इंटीमेट वेडिंग की जानकारी दी और अपने हस्बैंड से भी मिलवाया। लेकिन इंटर रिलीजन शादी करने पर कई लोग Devoleena को लगातार ट्रोल कर रहे हैं, जिसका अब उन्होंने जवाब दिया है। Devoleena जिम ट्रेनर शाहनवाज को पिछले दो सालों से डेट कर रही थी। लंबे रिलेशनशिप के बाद Devoleena और शाहनवाज ने गुपचुप तरीके से शादी रचाकर हर किसी को सरप्राइज किया है। लेकिन शाहनवाज के मुसलमान होने पर कई लोग एक्ट्रेस को ट्रोल कर रहे हैं। एक यूजर ने Devoleena का मजाक उड़ाते हुए उनसे पूछा कि उनका बेबी हिंदू होगा या मुसलमान। यूजर ने तो अपना ये ट्वीट डिलीट कर दिया, लेकिन Devoleena ने हेटर को मुंह तोड़ जवाब दिया। एक्ट्रेस ने अपने जवाब में लिखा, मेरे बच्चे हिंदू होंगे या मुसलमान, आप कौन हैं? अगर बच्चों को लेकर आपको इतनी चिंता हो रही है तो बहुत सारे अनाथ आश्रम हैं, जाइए अडॉप्ट कीजिए और अपने हिसाब से धर्म और नाम चुनिए। मेरा पति, मेरा बच्चा, मेरा धर्म, मेरे नियम, आप कौन? Devoleena की बात करें तो वो अपनी शादी से काफी खुश हैं। उन्होंने अपनी वेडिंग फोटोज शेयर करते हुए लिखा था कि अगर चिराग लेकर भी ढूंढती तो उन्हें ऐसा पति नहीं मिलता। Devoleena और शाहनवाज की वेडिंग फोटोज सोशल मीडिया पर अब तक छाई हुई हैं। एक्ट्रेस को फैंस और सेलेब्स ने ढेर सारा प्यार और बधाइयां भी दी, लेकिन कुछ लोग इंटर रिलीजन शादी करने पर कपल को ट्रोल कर रहे हैं। खैर, हम तो Devoleena को उनकी शादी की ढेर सारी बधाइयां देते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.